जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों अभी हम लेकर आ गए इंडियन Navy MR और एसएसआर के लिए दोस्तों जीके के प्रैक्टिस सेट 2। इससे पहले हमने 1 करवा दिए, अगर आप नहीं देखे हो तो जाके ज़रूर देख लेना, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये टोटल इसमें 15 क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन मतलब कि जैसे एग्जाम में पूछा जाता है ना सेम टू सेम वैसा ही क्वेश्चन लेकर आया हूँ। और आपको पता है मेरे भाई कि जो बंदे अगर सारे क्वेश्चन का आंसर सही देते हैं उनको हमारी तरफ से बुक बिल्कुल फ्री में गिफ्ट किया जाएगा। उसके लिए कुछ नहीं करना होता है, इन 15 के 15 क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दे दो और इस वीडियो को 5 ग्रुप में शेयर कर देना और वीडियो को लाइक करना, बस और कुछ नहीं है। तो आप लोग बुक जीतना चाहते हो तो आप लोग इतना काम जरूर करना। चलिए आते हैं सबसे पहले और सबसे पहला क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, IUCN का फुल फॉर्म आप लोग से पूछा गया क्या होता है। आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए करा है international union of conservation of nature, option B international united conversation on nature, और ऑप्शन सी है international united cooperation for nation, और option D international union for converging natural environment. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा मेरे भाई, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मेरे भाई, international union for conservation of nature इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। दूसरे सवाल की ओर बढ़ते हैं। दूसरा सवाल देखो क्या कह रहा है, भारत में भारत की सबसे बड़ी खारे जल की झील किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी उड़ीसा और ऑप्शन डी है राजस्थान। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, उड़ीसा हो जाएगा। भारत में जो सबसे बड़े खारे जल की जो झील है वो उड़ीसा में स्थित है, आप लोग को पता हो। और उड़ीसा में आप लोग को पता है कौन सा झील है मेरे भाई, तो ये चिल्का झील है। कौन सा? चिल्का झील है, आप लोग को पता है यहीं पर नेवी का ट्रेनिंग भी चलता है। ठीक है, तो चिल्का झील है, तो यहाँ पर मेरे भाई क्या होगा मेरे भाई, यही सबसे बड़ा खारे जल का पानी हो जाएगा। या आपसे पूछा जाए कि चिल्का झील कहाँ स्थित है, तो उड़ीसा में, ठीक, आप लोग याद रखिएगा। दूसरा सवाल हो गया। तीसरा सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखो भारतीय सिनेमा के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है Suchet Singh, option B Ardeshir Irani, option C है दादा साहेब फाल्के और ऑप्शन डी है भी शांताराम। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Dada Saheb Phalke. भारतीय सिनेमा के जनक के रूप में जिनको जाना जाता है वो दादा साहेब फाल्के को जाना जाता है। ठीक है, इन्हीं का then है भारतीय सिनेमा। ठीक है, तो इसलिए तो आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा और भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। ठीक है, इन, इनकी बहुत सारे फिल्म है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जी का। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक, ये चीज़ को। अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला सवाल क्या कह रहा है देखिए, अगला सवाल यहाँ पर 4 नंबर, प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद किसने लिखी है? ऑप्शन ए आप लोग के कालिदास आप लोग को दिख रहा है, option B Banabhatta, ऑप्शन सी जयदेव और ऑप्शन डी है मीराबाई। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चार का, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जयदेव। जयदेव के द्वारा क्या लिखा गया मेरे भाई? गीत गोविंदम पुस्तक जो है वो लिखा गया है, तो आप लोग याद रखिएगा। बाकी आप लोग यहाँ पर कालिदास का याद रख सकते हो मेरे भाई, बहुत सारे पुस्तक जो है आ, मतलब कि पूछा जाता है आपके एग्जाम में, जैसे कि आप लोग का अभिज्ञान शकुंतलम हो गया, ठीक है, एक आप लोग का मेघदूत हो गया, मेघदूत आप लोग याद रख सकते हो। मेघदूत के अलावा आप लोग रघुवंशम याद रख सकते हो, ये सब एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, रघुवंशम आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है, तो ये चीज़ आप लोग याद रख सकते हो। उसके बाद हर्षचरित और कादम्बरी जो है बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया, ठीक है, हर्षचरित, ठीक है, हर्षचरित और उसके बाद कादम्बरी, ठीक है, कादम्बरी बरी, तो ये भी पूछा गया है किसका है, बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है, तो आप लोग याद रखना। अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल देखो, ये ये क्वेश्चन नेवी में पता नहीं कितना बार पूछा गया, अनलिमिटेड बार पूछा गया। देखो बटरफ्लाई स्ट्रोक शब्द का संबंध किससे है? ऑप्शन ए है मुक्केबाजी से, ऑप्शन बी है कुश्ती से, ऑप्शन सी है आप लोग के पास कबड्डी और ऑप्शन डी है तैराकी। राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर डी तैराकी, ठीक है। स्विमिंग से संबंध ये वर्ड है बटरफ्लाई स्ट्रोक, आप लोग याद रखना, बहुत बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसलिए मैं आप लोग को ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ठीक। चलिए अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल देखो यहाँ पर, 1975 में पहले विश्व कप में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? आप लोग तो क्रिकेट देखते ही होगे तो इजीली बता दोगे। देखो option A Vishal Singh Bedi, option B G R Vishwanath, option C S Venkat Raghavan और ऑप्शन डी मसूर अली खान पटौदी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे भाई वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी हो जाएगा, एस वेंकट राघवन जो थे 1975 में जो हुआ था मेरे भाई पहले विश्व कप, उसमें उसमें भारतीय टीम के क्या थे ये कप्तान थे, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इस चीज़ को बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आप लोग के लिए। अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे और अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है, सात नंबर, सात नंबर सवाल कह रहा है कि मोहिनी अट्टम शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए केरल, ऑप्शन बी है मणिपुर, ऑप्शन सी है तमिलनाडु और ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो ये जो मोहिनी अट्टम है ना मेरे भाई, वो केरल राज्य से संबंधित शास्त्रीय नृत्य है, तो right answer option number A हो जाएगा। केरल का एक और शास्त्रीय नृत्य आप लोग याद रख सकते हो कथकली, ठीक है, कथकली और मोहिनी अट्टम, ये दो जो है मेरे भाई शास्त्रीय नृत्य, ये सिर्फ और सिर्फ एक स्टेट का है, केरल स्टेट का, तो आप लोग याद रखिएगा, कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, इससे एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन बनेगा ही, ठीक। उसके बाद आप लोग यहाँ पर तमिलनाडु का भारतनाट्यम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, भारतनाट्यम। भारतनाट्यम कहाँ का है भाई, तो तमिलनाडु का हो जाएगा, आप लोग ये याद रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद मणिपुर में कौन सा चलता है, मणिपुर में चलता है मणिपुरी, मणिपुर में कौन सा, मणिपुरी चलेगा, ठीक है। तो ये सब क्या है मेरे भाई, ये सब एक शास्त्रीय नृत्य है, मणिपुरी, भारतनाट्यम, कथकली। कर्नाटक का कोई भी शास्त्रीय नृत्य नहीं है, तो आप लोग छोड़ दीजिए, ठीक। चलिए अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे। आठ नंबर, आठ नंबर सवाल देखो कि युद्ध काल में सर्वोच्च वीरता पुरस्कार जो है वो कौन सा होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा परमवीर चक्र। युद्ध काल में सर्वोच्च जो आ, मतलब कि होता है मेरे भाई सर्वोच्च वीरता पुरस्कार, वो परमवीर चक्र है। अगर आप लोग युद्ध करते दौरान में मर जाते हो तो उस समय आपको क्या मिलता है, परमवीर चक्र मिलेगा, तो आप लोग याद रख सकते हो, या जिंदा भी रहते हो तो उसमें भी आप लोग को मिल सकता है, ठीक है, परमवीर चक्र, तो आप लोग याद रखिएगा। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं और अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है। अगला सवाल नौ नंबर, निम्नलिखित में से किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन ए आठ फरवरी, ऑप्शन बी आठ मार्च, ऑप्शन सी है तीन मार्च और ऑप्शन डी है इक्कीस जून। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, आठ मार्च को क्या किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ठीक है, आप लोग याद रखना, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने दस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव की राजधानी है? पहले ये दोनों जो थे ना, ये यूनियन टेरिटरी अलग अलग थे, दादरा नगर हवेली का राजधानी अलग था, दमन एवं दीव का राजधानी अलग था, लेकिन अब जो है दोनों का राजधानी सिर्फ और सिर्फ एक कर दिया गया है। वो कौन सा है? Option A Silvassa, option B Pondicherry, option C Kavaratti और ऑप्शन डी दमन। तो दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दमन हो जाएगा। देखो दादर नगर हवेली और दमन और दीव की जो राजधानी है मेरे भाई दमन है, आप लोग याद रखिएगा। ये छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को ये किया गया था बदलाव, ठीक है। दोनों को क्या कर दिया गया था, दोनों की राजधानी एक एक कर दिया गया था। कब? छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को कर दिया गया था, तो आप लोग याद रखिएगा। बाकी जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके राज राजधानी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। जैसे अंडमान निकोबार, पोर्ट ब्लेयर, चंडीगढ़ का चंडीगढ़, दिल्ली का दिल्ली हो गया, ठीक है। आप लोग इस सब का याद कर लो, सातों आठ जो भी है वो आप लोग को याद करना है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर का सवाल कह रहा है कि मैक्स वर्स्टापेन किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है आप लोग के पास टेनिस, ऑप्शन बी आप लोग को दिख रहा होगा मेरे भाई cricket, option C F one racing और option D hockey. Right answer होगा option number C F one racing. Max Verstappen जो है मेरे भाई वो एफ वन रेसिंग, जो फार्मूला रेसिंग जो गेम होता है ना, कार से खेलते हैं, बहुत तेज भागता है, तो उसके ये क्या है, ड्राइवर है और वो इसी खेल से संबंध रखते हैं, तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक। अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे और अगला सवाल यहाँ पर बारह नंबर, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? बहुत बार रिपीट सवाल है ये मेरे भाई, बहुत बार। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए टेनिस दिया, option B badminton, option C football, option D cricket. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, टेनिस हो जाएगा, ठीक है। डेविस कप का जो संबंध है वो टेनिस खेल से है, तो आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है। अगला सवाल आप लोग के सामने तेरह नंबर, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या होगा? ऑप्शन ए हाइपोकैलेमिया है, ऑप्शन बी घेंगा, ऑप्शन सी अरक्तता और ऑप्शन डी रतौंधी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। देखो आयोडीन की कमी से क्या होता है, घेंघा रोग होता है, आप लोगों को पता होगा, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक।
अगला सवाल हम लोग देखेंगे। अगला सवाल चौदह नंबर, ईरान की मुद्रा क्या है? ऑप्शन ए ईरानी रियाल, ऑप्शन बी ईरानी रूबल, ऑप्शन सी ईरानी दिनार, ऑप्शन डी ईरानी डॉलर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ईरानी रियाल। ईरान की जो मुद्रा है ईरानी रियाल, या सीधा आपको रियाल भी देखने को मिल जाएगा एग्जाम में, तो आप लोग को सही लगाना है। देखो आप लोग को ना जितने भी मतलब कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं, ठीक है, या जिनके साथ अच्छा संबंध है, उनके राज देश राजधानी याद कर लेना है, वहाँ की मुद्रा याद कर लेना है, वहाँ की राजधानी याद कर लेना है, वहाँ का प्रधानमंत्री राष्ट्रपति इतना याद कर लेना, क्योंकि इसी से क्वेश्चन आप लोग के करंट अफेयर के बनते हैं। जैसे ईरान की राजधानी क्या हो जाएगा? ईरान का राजधानी हो जाएगा तेहरान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तेहरान हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा तेहरान, ठीक है। तो ये सब पूछ दिया जाता है कि ईरान की राजधानी क्या होगा, तेहरान, तो ये सब चीज़ आप लोग को याद रखना है। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं और आज का लास्ट सवाल होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत है? ऑप्शन ए मछली का तेल, ऑप्शन बी चीनी, ऑप्शन सी केला और ऑप्शन डी नारियल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मछली का तेल में जो होता है ना विटामिन ए का ये सबसे अच्छा स्रोत है, इसमें विटामिन ए बहुत ज़्यादा पाया जाता है। किसमें भाई? तो मछली के तेल में। तो यही इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब विटामिन ए की कमी से क्या होता है आप लोगों को पता होना चाहिए। तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, रतौंधी होता है, ठीक। टोटल पंद्रह क्वेश्चन थे, कितना सही हुआ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। और उसके अलावा आप लोग एक और काम कर सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो। यहाँ पर देख लो सात हज़ार एक सौ से ज़्यादा लोग यहाँ पर जुड़े हुए, तो अभी तक आप लोग जुड़े नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या टेलीग्राम पे आके सर्च करना है SG STUDY और ज्वाइन हो जाना। देखो यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पर आप लोगों को सारे पीडीएफ वीडीएफ सब कुछ आप लोग को क्लास व्लास का नोट्स सब कुछ आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा। बाकी हम नेक्स्ट क्लास के साथ मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।